नमस्कार, bhavyashri news से मैं नूपुर। शुक्रवार को शरद पूर्णिमा था, जो साल में एक बार आता है और शीतलता प्रदान करता है। फिलहाल शरद पूर्णिमा के विषय में तो हम बताएंगे, फिलहाल हम आपको बताएं अपने कैमरे से हम आपको ब्रह्म मुहूर्त का दीदार कराते हैं कि चांद कितना खूबसूरत लग रहा है। इस चांदनी रात में पूरा का पूरा रोशनमय है चारों तरफ का वातावरण, और किस तरह अटखेलिया खेल रहा है बादल, यानी बादल किस तरह कभी छुपा रहा है चांद को, कभी दिखा रहा है चांद को, और लुभा रहा है लोगों को। जो धरती पे जितने लोग हैं वो दीदार कर रहे हैं। और वही चकोर जो काफी, ये तो मालूम है चांद को क्या मालूम चाहता है कितना उन्हें चकोर, ये लाइन आपने सुना होगा। तो काफी मस्ती हो रहा है बादलों और चांद के बीच। ये आप देखिए हमारे कैमरा से रूबरू कराते। फिलहाल हम आपको ये भी बता देते हैं शरद पूर्णिमा की चंद बातें। सभी को पता है कि शरद पूर्णिमा साल में एक बार ही मनाया जाता है या आता है, और हम उसका दीदार करते हैं सारे लोग। इसमें बहुत सारे देवी देवताओं को बहुत मंदिर में आप देखेंगे कि बिल्कुल साफ सुथरे ढंग से निकाला जाता है ठंडक प्रदान करने के लिए। बहुत लोग रात में पूरी मस्ती करते हैं, बारह बजे के बाद पूरा गाना वाना करते हैं, कव्वाली करते हैं, जिसको जो चीज़ हो यानी कि भजन गाते हैं, और काफ़ी कुछ बना करके एक पिकनिक के तौर पर रात भर जागते हैं। और पाँच बजे के करीब जो खीर बनाते हैं, यानी खीर बना करके भगवान पे चढ़ाया जाता है। कहा जाता है कि शरद पूर्णिमा के दिन यानी चांद में जो दिखाई पड़ते हैं वो महालक्ष्मी दिखाई पड़ती हैं और विष्णुपति यानी लक्ष्मीपति विष्णु भगवान दिखाई पड़ते हैं, साथ में कृष्ण भी दिखाई पड़ते हैं, और सबका भरपूर प्यार उन्हें मिलता है, आशीर्वाद मिलता है। तो लोग आशीर्वाद देने के लिए भी रात भर जागरण करते हैं, ऐसा सुनने में आया है। और खीर कोई बनाते हैं, कोई दूध रखते हैं, कुछ ना कुछ शीतलता के लिए रखते हैं और प्रसाद के रूप में फिर उसको ग्रहण करते हैं। फिलहाल हम आपको ये दिखाते हैं, आप इस चीज़ों को देख लीजिए। चंद मिनट का ये वीडियो हम आपके लिए खासकर बनाए हैं और खासकर उतारे हैं चांद को अपने कैमरे में आपको दिखाने के लिए कि सभी लोग इस चांदनी रात में आप लोगों ने दीदार किया या नहीं किया, लेकिन ब्रह्म मुहूर्त का जो चांद है उस चीज़ों को हम आपको दिखा रहे हैं, उस चीज़ का, वो चांद का आप दीदार कीजिए। देखिए कितना सुहावना दृश्य है, कभी निकलता तो कभी बादलों में छुपता हुआ। जैसे ईद का चांद साल में एक बार ही निकलता है, वैसे ही शरद पूर्णिमा का यह चांद सबके जीवन में इंद्रधनुषी बाहर लाने वाला है। यह चांद का दृश्य आप देख रहे हैं, ब्रह्म मुहूर्त का लिया हुआ है। वैसे हर दिन चांद अपने अलग अंदाज में निकलता है, लेकिन जो मान्यता बन जाती है हम उसी रस्म को मानते हैं। फिलहाल इन्हें अपने मन से स्पर्श कीजिए और आशीर्वाद लीजिए। देखिए फिर छुपता हुआ आप देख रहे हैं यह सुहावना दृश्य कितना अलग थलग है। जैसे जीवन की नैया कभी पार, कभी इस पार, कभी उस पार, वैसे ही चांदों का पूरा दीदार कभी कम कभी ज्यादा हमें दिखाई पड़ रहा है। ईश्वर हर किसी के जीवन में ऐसा दिन दिखाए, हर साल दिखाए। और देखिए किस तरह लालिमा लिए हुए है, चारों तरफ आपको थोड़ा थोड़ा लालिमा, इसे ही कहते हैं इंद्रधनुष। सारे रंगों में, चूंकि चांद का जो भी कलर है वो उजला होता है और उजले में सभी कलर होते हैं। देखिए अभी लालिमा लिए हुए हैं और हल्का हल्का पीला आपको उसका आकार भी नजर आ रहा है। और देखिए फिर वही दृश्य, चूंकि काफी घना बादल था और नेचुरली है कि बादल से कहीं ऊपर चांद निकलता है जो नीचे से ढक जाता है बादलों में, इसकी जो भी रोशनी है। अब देखिए चारों तरफ किस तरह लालिमा है फैला हुआ और किस तरह इंद्रधनुषी छांव दिखाई पड़ रहा है और इसमें सभी कलर हैं। तो आशीर्वाद लीजिए इस शरद पूर्णिमा का। इसमें कहते हैं, सुना है कि पूरी देवी देवताओं का इसमें आशीर्वाद भरा होता है आज के चांद में, जो शरद पूर्णिमा का चांद है और साल में बस एक बार ही निकलता है। वैसे तो हर चांद साल में एक बार ही निकलता है, लेकिन इसकी एक मान्यता है।